ओम शांति। 15/4/2024 के बाबा के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं। मीठे बच्चे, ये संगम युग उत्तम से उत्तम बनने का युग है। इसमें ही तुम्हें पतित से पावन बन पावन दुनिया बनानी है। क्वेश्चन है, अंतिम दर्दनाक सीन को देखने के लिए मजबूती किस आधार पर आएगी? आंसर, शरीर का भान निकालते जाओ। अंतिम सीन बहुत कड़ी है, तो बाप बच्चों को मजबूत बनाने के लिए अशरीरी बनने का इशारा देते हैं। जैसे बाप इस शरीर से अलग हो तुम्हें सिखलाते हैं, ऐसे तुम बच्चे भी अपने को शरीर से अलग समझो। अशरीरी बनने का अभ्यास करो। बुद्धि में रहे कि अब घर जाना है, वापिस अपने घर परमधाम जाना है। अंतिम समय है, अंतिम जन्म है। ओम शांति। मीठे मीठे रूहानी बच्चे हैं तो जिस्म के साथ, बाप भी अभी जिस्म के साथ है। इस घोड़े व गाड़ी पर सवार है ब्रह्मा बाबा, शरीर रूपी घोड़े रथ पर शिव बाबा सवार हैं और बच्चों को क्या सिखलाते हैं? जीते जी मरना कैसे होता है और कोई यह सिखला न सके बाप के सिवाय। बाप का परिचय सब बच्चों को मिला है। वह ज्ञान का सागर पतित पावन है। ज्ञान से ही तुम पतित से पावन बनते हो और पावन दुनिया भी बनानी है। इस पतित दुनिया का ड्रामा प्लान अनुसार विनाश होना है। सिर्फ जो बाप को पहचानते हैं और ब्राह्मण भी बनते हैं, वही फिर पावन दुनिया में आकर के राज्य करते हैं। पवित्र बनने के लिए ब्राह्मण भी जरूर बनना है। यह संगम युग है पुरुषोत्तम अर्थात उत्तम ते उत्तम पुरुष बनने का युग। कहेंगे उत्तम तो बहुत साधु संत महात्मा वजीर अमीर प्रेसिडेंट आदि भी हैं, परंतु नहीं, यह तो कलयुगी भ्रष्टाचारी दुनिया पुरानी दुनिया है। पतित दुनिया में पावन एक भी नहीं। अभी तुम संगम युगी बनते हो। वो लोग पतित पावनी पानी को समझते हैं, सिर्फ गंगा नहीं। जो भी नदियां हैं, जहां भी पानी देखते हैं, समझते हैं पानी पावन करने वाला है। ये बुद्धि में बैठा हुआ है, कोई कहाँ कोई कहाँ जाते हैं। मतलब पानी में स्नान करने जाते हैं, परंतु पानी से तो कोई पावन बन ना सके। अगर पानी में स्नान करने से पावन हो जाते, फिर तो इस समय सारी दुनिया पावन होती। कब से गंगा में स्नान करते आ रहे हैं, कितनी दुनिया गंगा में स्नान करती है, तो पावन क्यों नहीं हो जाती? पाप कर्म करते हैं, मर्डर करते हैं, क्या-क्या करते हैं, तो डुबकी लगा लेनी चाहिए गंगा में और पावन बन जाएं, पाप धुल जाएं। क्यों उनको जेल आदि में डालते हैं? तो बाबा कह रहे हैं पावन तो कोई बना ही नहीं। अगर पानी में स्नान करके पावन हो जाते तो इस समय सारी दुनिया पावन होती। इतनी सब पावन दुनिया में होने चाहिए। यह तो पुरानी रस्म चली आती है। सागर में भी सारा किचड़ा आदि जाकर पड़ता है, फिर वह पावन कैसे बनाएंगे? पावन तो बनना आत्मा को ही है। इसके लिए जो परम पिता परमात्मा है वह ही आत्माओं को पावन बनाए। तो तुमको समझाना है, पावन होते ही हैं सतयुग में, पतित होते हैं कलयुग में। अभी तुम संगम युग पर हो, पतित से पावन होने के लिए पुरुषार्थ कर रहे हो। तुम जानते हो हम शूद्र वर्ण के थे, अब ब्राह्मण वर्ण के बने हैं। शिव बाबा प्रजापिता ब्रह्मा द्वारा बनाते हैं। ब्राह्मण हमको कैसे बनाते शिव बाबा? प्रजापिता ब्रह्मा के द्वारा। हम हैं सच्चे सच्चे मुख वंशावली ब्राह्मण, वह हैं कुख वंशावली। <clears throat> Prajapita तो प्रजा सारी हो गई ना। प्रजा का पिता है ब्रह्मा, वो तो ग्रेट ग्रेट ग्रैंडफादर हो गया, जरूर वह था, फिर कहाँ गया? पुनर्जन्म तो लेते हैं ना। यह तो बच्चों को बताया है। ब्रह्मा भी पुनर्जन्म लेते हैं। ब्रह्मा और सरस्वती माँ और बाप, वही फिर महाराजा महारानी लक्ष्मी नारायण बनते हैं, जिसको विष्णु कहा जाता है। वही फिर चौरासी जन्मों के बाद आकर ब्रह्मा सरस्वती बनते हैं। यह राज तो समझाया है, कहते भी हैं जगदम्बा, तो सारे जगत की माँ हो गई ना।
लौकिक माँ तो हर एक की अपनी अपनी घर में बैठी है, परंतु जगदम्बा को कोई जानते ही नहीं है। ऐसे ही अंधश्रद्धा से कह देते हैं, जानते कोई भी नहीं है। <clears throat> जिनकी पूजा करते हैं, जिनके ऑक्यूपेशन को, हाँ, जिनकी पूजा करते हैं उनके ऑक्यूपेशन को जानते ही नहीं। अभी तुम बच्चे जानते हो, रचयिता है ऊंचे ते ऊंचा। <coughs> यह उल्टा झाड़ है, इनका बीज रूप ऊपर में है। बाप को ऊपर से नीचे आना पड़े। पावन बनाने के लिए शिव बाबा को ऊपर से नीचे आना पड़े। तुमको पावन बनाने, तुम बच्चे जानते हो बाबा आया हुआ है। हमको इस सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान देकर फिर उस नई दुनिया का चक्रवर्ती राजा बनाते हैं। इस चक्र के राज को दुनिया में तुम्हारे सिवाय कोई भी नहीं जानते हैं। तो बाप कहते हैं फिर पाँच हजार वर्ष के बाद आकर तुमको सुनाऊंगा। ये ड्रामा बना बनाया है। ड्रामा के क्रिएटर, डायरेक्टर, मुख्य एक्टर्स और ड्रामा के आदि मध्य अंत को ना जाने तो उनको बेअकल कहेंगे ना। बाप कहते हैं पाँच हजार वर्ष पहले भी हमने तुमको समझाया था, तुमको अपना परिचय दिया था, जैसे बाप अब दे रहे हैं। तुमको पवित्र भी बनाया था, जैसे अब बना रहा हूँ। तो अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो, वही सर्वशक्तिमान पतित पावन है। पावन भी है एक बाप ही। फिर गाते हैं अंत काल जो फलाना सिमरे, बल बल अर्थात घड़ी घड़ी ऐसी योनि में जाए। अब इस समय तुम जन्म तो लेते हो, परंतु सुनकर कुकर कुत्ते बिल्ली हाँ नहीं बनते हो। मनुष्य मनुष्य ही बनता है, क्योंकि जैसा बीज वैसा फल। आम का बीज बोएंगे तो आम का ही पेड़ होगा और फल निकलेगा। तो आत्मा भी अति सूक्ष्म बीज है। मनुष्य मनुष्य बनता है, पशु पक्षी कुत्ते बिल्ली कुत्ते बिल्ली ही बनते हैं। अभी बेहद का बाप आया हुआ है, कहते हैं मैं तुम सभी आत्माओं का बाप हूँ। यह सब काम चिता पर बैठ काले हो गए हैं, इन्हों को फिर ज्ञान चिता पर चढ़ना है। तुम अब ज्ञान चिता पर चढ़े हो। ज्ञान चिता पर चढ़ फिर विकारों में जा न सके। प्रतिज्ञा करते हम पवित्र रहेंगे। बाबा को यह राखी नहीं बंधवाते।
यह तो भक्ति मार्ग की रिवाज चली आती है। वास्तव में यह है इस समय की बात। शिव बाबा आकर के प्रतिज्ञा कराते हैं पवित्र रहने की। भक्ति मार्ग में फिर उसका यादगार रक्षाबंधन, भाई बहन का पावन पवित्र नाता चला आता है। तो तुम समझते हो पवित्र बनने बगैर पावन दुनिया का मालिक कैसे बनेंगे? फिर भी पक्का कराने के लिए बच्चों से प्रतिज्ञा कराई जाती है। कोई ब्लड से लिख कर देते हैं, कोई कैसे लिखते हैं। बाबा आप आए हैं, हम आपसे वर्षा जरूर लेंगे। निराकार साकार में आते हैं ना। जैसे बाप परमधाम से आते हैं वैसे तुम आत्माएं भी उतरती हो, ऊपर से नीचे आती हो पाठ बजाने। यह तुम समझते हो यह सुख और दुख का खेल है। आधा कल्प सुख, आधा कल्प दुख। तो बाप समझाते हैं थ्री फोर थ्री फोर से भी तुम जास्ती सुख भोगते हो। आधा कल्प के बाद भी तुम धनवान थे, कितने बड़े मंदिर आदि बनवाते हैं। दुख तो पीछे होता है। जब बिल्कुल तमो प्रधान भक्ति बन जाती है तो बाप ने समझाया है, तुम पहले पहले अव्यभिचारी भक्त थे, सिर्फ एक की भक्ति करते थे। जो बाप तुमको देवता बनाते हैं, सुख धाम में ले जाते हैं, उनकी ही तुम पूजा करते थे। <coughs> फिर बाद में व्यभिचारी भक्ति शुरू होती है। पहले एक की पूजा फिर देवताओं की पूजा करते थे। अभी तो पांच भूतों के बने हुए शरीरों की पूजा करते हैं। चैतन्य की भी है तो जड़ की भी पूजा करते हैं। पांच तत्वों के बने हुए शरीर को देवताओं से भी ऊंच समझते हैं। देवताओं को तो सिर्फ ब्राह्मण हाथ लगाते हैं, तुम्हारे तो ढेर के ढेर गुरु लोग हैं। यह बाप बेट बताते हैं। ये दादा भी कहते हैं हमने भी सब कुछ किया, भिन्न भिन्न हठ योग आदि, कान नाक मोड़ना आदि सब कुछ किया, आखिर सब कुछ छोड़ देना पड़ा। वह धंधा करे, यह यह धंधा करें, क्या न करें क्या नहीं करें। सुस्ती आती रहती थी, तंग हो जाता था। हाँ, भक्ति मार्ग का अनुभव ब्रह्मा बाबा बता रहे हैं। प्राणायाम आदि सीखने में बड़ी तकलीफ होती है। आधा कल भक्ति मार्ग में थे, अभी मालूम पड़ता है बाप बिल्कुल एक्यूरेट बताते हैं।
वह कहते हैं भक्ति परंपरा से चली आती है। अब सतयुग में भक्ति कहाँ से आई? मनुष्य बिल्कुल समझते नहीं हैं, मूढ़मती बुद्धि है ना। सतयुग में तो ऐसे नहीं कहेंगे। बाप कहते हैं मैं हर पाँच हजार वर्ष बाद आता हूँ, शरीर भी उनका लेता हूँ जो अपनी जन्मों को नहीं जानते। यही नंबर वन जो सुंदर था वही अब श्याम बन गया है। आत्मा भिन्न भिन्न शरीर धारण करती है, तो बाप कहते हैं जिसमें मैं प्रवेश करता हूँ उसमें अभी बैठा हूँ। क्या सिखलाने, क्या सिखलाते हैं शिव बाबा? जीते जी मरना। जीते जी मरना अर्थात शिव बाबा जब अडॉप्ट करते हैं ब्रह्मा द्वारा, तो पुरानी दुनिया, छीछी दुनिया, कांटों के जंगल और पुराने संस्कार, पुराने स्वभाव से मर जाते हैं। मरना अर्थात उनको छोड़ देते हैं और नए संस्कार, नए संसार के लिए धारण करते हैं, दैवी गुणों की धारणा करते हैं, सत्य परमात्मा का संग करते हैं और शुद्ध अन्न बाबा की याद में बना भोजन बाबा की याद में खाते हैं। और सबसे बड़ी बात, ब्रह्मचर्य को धारण करते हैं, ब्रह्मा जैसा आचरण अपना बनाते हैं। तो बाबा ने कहा किस लिए जीते जी मरना सिखलाते, इस दुनिया से तो मरना ही है ना। अभी तुमको पवित्र होकर के मरना है, फिर पार्टी पावन बनने का है। तुम भारतवासी बुलाते ही हो हे पतित पावन, और कोई ऐसे नहीं कहते हे लिबरेटर, दुख की दुनिया से छुड़ाने के लिए आओ। सब मुक्तिधाम में जाने के लिए ही मेहनत करते हैं। तुम बच्चे फिर पुरुषार्थ करते हो सुख धाम में जाने के लिए। वह है प्रवृत्ति मार्ग वालों के लिए। तुम जानते हो हम पवित्र प्रवृत्ति मार्ग वाले थे, फिर अपवित्र बने। पवित्र मार्ग वालों का काम निवृत्ति मार्ग वाले कर न सके। यज्ञ, तप, दान आदि सब प्रवृत्ति मार्ग वाले करते हैं। तुम अभी फील करते हो कि अभी हम सबको जानते हैं। शिव बाबा हम सबको घर बैठे पढ़ा रहे हैं। बेहद का बाप बेहद का सुख देने वाला है। उनसे तुम बहुत समय के बाद मिलते हो तो प्रेम के आंसू आते हैं। बाबा कहते, हाँ, बाबा कहने से ही रोमांच खड़े हो जाते हैं। ओहो बाबा आया है। हम बच्चों की सर्विस में बाबा हमको पढ़ाई से गुलगुल बनाकर ले जाते हैं।
इस गंदी छीछी दुनिया से हमको ले जाएंगे अपने साथ। भक्ति मार्ग में तुम्हारी आत्मा कहती थी, बाबा आप आएंगे तो हम वारी जाएंगे, हम आपके ही बनेंगे, दूसरा कोई नहीं। नंबरवार तो है ही, सबका अपना अपना पार्ट है। कोई तो बाप को बहुत प्यार से याद करते हैं, जो स्वर्ग का वर्षा देते हैं। सतयुग में रोने का नाम ही नहीं होता, यहाँ तो कितना रोते हैं। जब स्वर्ग में गया तो फिर रोना क्यों चाहिए, और ही बाजा बजाना चाहिए। यहाँ तो कितना रोते रहते हैं, वहाँ तो बाजा बजाते हैं, खुशी से शरीर छोड़ देते हैं। ये रस्म भी शुरू यहाँ से ही होती है। यहाँ तुम कहेंगे हमको अपने घर जाना है, वहाँ तो समझते हो पुनर्जन्म लेना है। तो बाप सब बातें समझा देते हैं। भरमरी का मिसाल भी तुम्हारा है, तुम ब्राह्मणियाँ हो, विष्ठा के कीड़े को तुम भूं भूं करती हो। तुमको तो बाप कहते हैं इस शरीर को भी छोड़ देना है, जीते जी मरना है। बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझो। अब हमको वापस जाना है, अपने को आत्मा समझ बाप को याद करना है। देह को भूल जाओ। बाप तो बहुत मीठा है, कहते हैं मैं तुम बच्चों को विश्व का मालिक बनाने आया हूँ। अब शांति धाम और सुख धाम को याद करो। अलफ और बे यह है दुख धाम, शांति धाम हम आत्माओं का घर है। हमने पाठ बजाया, अब हमें घर जाना है। वहाँ यह छीछी शरीर नहीं रहता। अभी तो यह बिल्कुल ही जर्जरीभूत शरीर हो गया है। अब हमको बाप सन्मुख बैठ सिखलाते हैं, कैसे? इशारे से। मैं भी आत्मा हूँ, तुम भी आत्मा हो। मैं शरीर से अलग होकर तुमको वही सिखलाता हूँ कि तुम भी अपने को आत्मा समझो। जैसे बाबा आत्मा है, लेकिन वह परम आत्मा, तो हमें भी बाबा यही पाठ पढ़ाते हैं कि बच्चे अपने को आत्मा समझो, तुम भी अपने को शरीर से अलग समझो। अभी घर जाना है, यहाँ तो रहने का अभी नहीं है, यह भी जानते हो अभी विनाश होना है। भारत में रक्त की नदियाँ बहेंगी, फिर भारत में ही दूध की नदियाँ बहेंगी। यहाँ सब धर्म वाले इकट्ठे हैं, सब आपस में लड़ मरेंगे। ये पिछाड़ी का मौत है। पाकिस्तान में क्या क्या होता था, बड़ी बड़ी सीन थी, बड़ी कड़ी सीन थी, कोई देखे तो बेहोश हो जाए। अभी बाबा तुमको मजबूत बनाते हैं, शरीर का भान भी निकाल देते हैं।
बाबा ने देखा बच्चे याद में नहीं रहते, बहुत कमज़ोर हैं, इसलिए सर्विस भी नहीं बढ़ती। घड़ी घड़ी लिखते हैं, बाबा याद भूल जाती हैं, बुद्धि लगती नहीं। बाबा कहते हैं योग अक्षर छोड़ दो, विश्व की बादशाही देने वाले बाबा को तुम भूल जाते हो। आगे भक्ति में बुद्धि कहीं और तरफ चली जाती थी तो अपने को चुटकी काटते थे। बाबा कहते तुम आत्मा अविनाशी हो, सिर्फ तुम पावन और पतित बनते हो, बाकी आत्मा कोई छोटी बड़ी नहीं होती। अच्छा, मीठे मीठे सिक्की लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार, गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है, अपने आप से बातें करो। ओहो, बाबा आया है हमारी सर्विस में, वह हमें घर बैठे पढ़ा रहे हैं। बेहद का बाबा बेहद का सुख देने वाला है, उनसे हम अभी मिले हैं। ऐसे प्यार से बाबा कहो और खुशी में प्रेम के आंसू आ जाएं, रोमांच खड़े हो जाएं। सेकंड पॉइंट, अब वापस घर जाना है, इसलिए सबसे ममत्व निकाल जीते जी मरना है। इस देह को भी भूल कर इससे अलग होने का अभ्यास करना है। वरदान, बीती हुई बातों व वृत्तियों को समाप्त कर संपूर्ण सफलता प्राप्त करने वाली स्वच्छ आत्मभाव। स्पष्टीकरण, सेवा में स्वच्छ बुद्धि, स्वच्छ वृत्ति, स्वच्छ कर्म सफलता का सहज आधार है। कोई भी सेवा का कार्य जब प्रारंभ करते हो तो पहले चेक करो कि बुद्धि में किसी आत्मा की बीती हुई बातों की स्मृति तो नहीं है। उसी वृत्ति दृष्टि से उसको देखना, उनसे बोलना आदि आदि, इससे संपूर्ण सफलता नहीं हो सकती। इसलिए बीती हुई बातों को व वृत्तियों को समाप्त कर स्वच्छ आत्मा बनो, तब संपूर्ण सफलता प्राप्त होगी। स्लोगन, जो स्व परिवर्तन करता है विजय माला उसी के गले में पड़ती है। जो स्व परिवर्तन करता है विजय माला उसी के गले में पड़ती है। अव्यक्त इशारा, यदि आपको कभी कोई का विचार स्पष्ट नहीं लगता है तो भी ना कभी नहीं करनी चाहिए। शब्द सदैव हाँ जी निकलना चाहिए। समय को देखकर इशारा दे सकते हो। अगर उसी समय ना कहकर कट करेंगे तो संस्कार टकराएंगे। इसलिए हाँ जी कर धरनी बनाओ, फिर सत्य देख इशारा दो। यही विधि है संस्कार मिलन की। ओम शांति।